नमस्कार साथियों माता पिता गुरुजनों को नमन करते हुए आज की इस वीडियो सत्र को शुरू कर रहे हैं। आज हम लोग स्टडी करेंगे। उस मेडिसिन का नाम है <clears throat> स्करफोर्डेसो टेन और इसे जियापून के नाम से भी जानते हैं। यूजुअली जियापून नाम पड़ने के पीछे एक साइंटिफिक रीज़न है, साथ ही एक हिस्टोरिकल रीज़न भी है। हिस्टोरिकल रीज़न ये है कि जब जापान के अंदर में एक महामारी हुई थी हैजा, तो उस समय इस मेडिसिन की प्रचुर मात्रा में इस्तेमाल करके पूरे जापान को बचाया गया था। उसी समय से इस मेडिसिन की नाम इलेक्ट्रोहोम्योपैथ साइंस की मेडिसिन की नाम जियापून पड़ गई और ऐसे इसे साइंटिफिक नेम <clears throat> स्कैरफोर्डेसो दस के नाम से जानते हैं। यूजुअली ये मेडिसिन संपूर्ण डाइजेस्टिव सिस्टम, नर्वस सिस्टम पे काम करती है। चूँकि इसमें जो प्लांट पाए गए हैं इलेक्ट्रोहोम्योपैथ साइंस के, वो स्कैरफोर्डेसो वन और फेब्रीफ्यूगो वन दोनों की प्लांट लगभग लगभग कंबाइंड की गई है। खास करके एक लाइन में बता दें जो भी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ साइंस के चिकित्सक बंधु हैं उनके लिए कि जहाँ पे उनके पास मेडिसिन स्कैरफोर्डेसो वन और फेब्रीफ्यूगो वन की ज़रूरत पड़ती है, उस जगह पे ये मेडिसिन पूर्णतः काम करती है। एज लाइक एस वन को देखें तो होल बॉडी पे लगभग उसकी एक्शन है, इसीलिए उसे यूनिवर्सल रिमेडीज़ का दर्जा दिया गया है। साथ ही फेब्रीफ्यूगो वन को देखें तो वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम की मुख्य मेडिसिन है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम मीन्स अगर कहा जाए तो ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड, यानी होल ऑफ द ब्रेन पे बहुत ही मिरेकल उसकी एक्शन है। साथ ही साथ हमारी स्पाइनल नर्व पे, स्पाइनल नर्व के ऊपर भी बहुत अच्छी उसकी रिज़ल्ट है। तो बंधु <clears throat> हम बताना चाहेंगे कि वीडियो बनाने में बंधु जहाँ तक होती है मैं पूरी शिद्दत से कोशिश करता हूँ आप लोगों को कुछ देने का, और मेहनत तो करते ही हैं अपने स्तर से। तो आपसे निवेदन है बंधु इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करें। हमारी मेहनत जहाँ तक होती है पूरी शिद्दत से कोशिश करते हैं। सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो, सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जाना है। अपनी मंजिल तो आसमां है, रास्ता हमें खुद बनाना है।
असफलता मिले या मिले सफलता मुकद्दर की बात है। हम किसी का मदद भी ना करें, ये तो गलत बात है। धन्यवाद साथियों, इस वीडियो से यदि आपको थोड़ी भी सीख मिलती है बंधु तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करें। साथ ही आज हम लोग बताएंगे कि ये स्कैरफोलेसो दस जो है, जो मेडिसिन है, ये फीवर की बहुत अच्छी मेडिसिन है। यानी किसी भी प्रकार की फीवर, चाहे वो मलेरिया हो, डेंगू हो, चिकनगुनिया हो, इन्फ्लुएंजा हो, वो हर जगह पे काम करती है, क्योंकि इसके अंदर फेब्रीफ्यूगो वन है। चूँकि फेब्रीफ्यूगो वन होने के चलते ज़्यादा डीप में है जाने की मेरी आदत है। फेब्रीफ्यूगो वन होने के चलते वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे काम करती है और सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर ही <clears throat> हमारी हाइपोथैलेमस ग्लैंड पाया जाता है और फीवर को, टेम्परेचर को कंट्रोल करने का काम जो होती है ब्रेन के अंदर जो हाइपोथैलेमस ग्लैंड होती है उसकी होती है। चूँकि हमने पहले भी बोला कि फेब्रीफ्यूगो वन और स्कैरफोलेसो वन की इसमें मेडिसिन पाई जाती है, तो बंधु जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम की मेडिसिन ही इसमें मौजूद है तो निश्चित ही ये हाइपोथैलेमस ग्लैंड की मेडिसिन है और हाइपोथैलेमस ग्लैंड की जब बैलेंसिंग करेंगे, यानी वो टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम करता है, तो उसकी जब मेडिसिन मिलेगी, उसको रेगुलेट करेगा, तो निश्चित ही फीवर ठीक हो जाएगी। तो किसी भी तरह का फीवर हो वो ठीक हो जाती है। तो इस तरह से हम देखें तो साइंटिफिकली ये मेडिसिन प्रूव्ड है कि ये फीवर की बहुत ही महत्वपूर्ण मेडिसिन है स्कैरफोलेसो दस। साथ ही ये diarrhoea, dysentery, loose motion, vomiting, epilepsy, heart burn, acidity में भी बहुत अच्छी इसकी रिजल्ट है। और जो साथी खास करके एलोपैथ मेडिसिन को खा करके उसका दुष्परिणाम भोग रहे हैं, उनके लिए यह मेडिसिन बहुत ही लाभदायक है, क्योंकि इसकी अगर स्ट्रेन की डी टू डाइल्यूशन में यदि कुछ दिन मेडिसिन लिया जाए तो उसके दुष्परिणाम को भी ख़त्म कर देता है एस दस।
अब हम लोग देखेंगे कि ये जो मेडिसिन है डी सिक्स से पुराना से पुराना एसिडिटी, चाहे वो जितना भी पुराना हो, डी टेन के सी टेन के साथ यानी कैंसर एसओ दस के साथ यदि लिया जाए तो पुराना से पुराना एसिडिटी ठीक हो जाता है। और आजकल लगभग लगभग अगर सौ लोगों में देखें तो अंठानवे लोग एसिडिटी से सफ़र कर रहे हैं। और हम लोग देखें <clears throat> degenerative cases में यदि डी नाइन से एबव डाइल्यूशन में यदि हम लोग देते हैं तो अल्सरेशन और कैंसर पे भी बहुत ही मिरेकल रिजल्ट देखने को मिलता है। एस्टेन को डब्ल्यू ई के साथ यदि दिया जाए तो चक्कर, बुखार ठीक होते हैं। साथ ही एस्टेन को यदि भरवन के साथ दें तो पेट में जमी हुई किसी भी तरह की गंदगी, इवन बॉर्म इन्फेस्टेशन, बॉर्म भी बाहर निकल जाती है। एपिलेप्सी के केस में स्टेन का इस्तेमाल नेगेटिव डाइल्यूशन में बहुत अच्छी रिजल्ट देती है। साथ ही खांसी के केसेस में यदि खांसी नया है तो स्टेन को पी वन के साथ अल्टरनेट करके, साथ का मतलब कहने का मतलब एक साथ ना देना, अल्टरनेट करके दें। और पुराने खांसी में स्टेन को पी टू के साथ, साथ ही यदि बच्चे और महिलाएं हैं तो उनके लिए पी थ्री के साथ स्टेन का इस्तेमाल करें। और बुज़ुर्ग हैं तो पी फोर के साथ स्टेन का इस्तेमाल करें तो रिज़ल्ट बिल्कुल मिरेकल मिलता है। और हमने देखा है बंधु कि एक भी खांसी का केस फेलुअर नहीं होते, चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम फेलुअर नहीं होते यदि सही मेडिसिन की डाइल्यूशन के साथ साथ मेडिसिन का सिलेक्शन सही किया जाए। यानी स्टेन को अगर कहा जाए तो सिर्फ स्टेन से <clears throat> लगभग 80-90 परसेंट बीमारियों को रिकवर किया जाता है। जोड़ों के दर्द में भी स्टेन बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। और जिनको हार्ट बर्न एसिडिटी हो, बहुत एक्सेस एसिडिटी हो, लग रहा कि छाती में लहर जैसा पेन हो रहा है, बहुत एक्सेस लग रहा है कि अब पेशेंट बचने की उम्मीद खो चुका है, वैसी स्थिति में इस वन के यदि एस टेन की और बी को अल्टरनेट कर यदि एक एक मिनट के डिफरेंस पे दिया जाए तो बहुत बार हमने देखा है एक से दो मिनट के अंदर ही पेशेंट बिल्कुल रिलैक्स महसूस करता है और चार से पाँच मिनट के अंदर तो पूर्ण रूपेण ठीक भी हो जाता है। धन्यवाद साथियों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करें। Thank you, good life, good health.